करीम को COVID-19 का संक्रमण है, उनकी सामुदायिक स्वास्थ्य कार्यकर्ता मेनका ने जाँच की है, उसमें कोई गंभीर लक्षण नहीं है और जब तक वह बेहतर नहीं हो जाता, तब तक घर पर अलगाव में रह सकता है। क्योंकि COVID-19 संक्रामक बीमारी है और अन्य लोग बहुत आसानी से संक्रमित हो सकते हैं, करीम को अपने साथ रहने वाले लोगों की सुरक्षा के लिए अपने घर को सेट करने की आवश्यकता होती है। मेनका ने करीम से पूछा कि क्या उसके घर में एक निजी कमरा और बाथरूम है जहाँ वह बेहतर होने के लिए अलग से रह सकता है। अगर है तो करीम को घर पर रहकर ठीक होने के लिए वही सबसे अच्छी जगह होगी। करीम के घर में एक अतिरिक्त कमरा नहीं है, इसीलिए मेनका उसे दिखाती है कि दो साफ चद्दरों का उपयोग करके वह कैसे एक कमरे के अंदर ही अलग जगह बना सकता है। उस स्थान में एक अच्छा वातायन प्रदान करने के लिए एक खिड़की है। करीम को इस स्थान पर ही रहना चाहिए और ठीक हो जाने तक वहीं अपना भोजन करना चाहिए। यह महत्वपूर्ण है कि अलगाव के दौरान करीम और उसके प्राथमिक देखभालकर्ता को छोड़कर कोई भी इस स्थान में ना जाए। करीम के देखभालकर्ता और उसी घर में परिवार के सदस्यों को भी फेस मास्क पहनना चाहिए जब भी वे एक ही कमरे में हों। करीम के देखभालकर्ता और परिवार के सदस्यों को उसके बेहतर होने तक उससे कम से कम दो मीटर की दूरी रखनी चाहिए। इस अलगाव के दौरान केवल करीम के परिवार के सदस्यों, देखभालकर्ता और स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं को ही करीम के घर में आने जाने की अनुमति दी जानी चाहिए। यह महत्वपूर्ण है कि घर को बहुत साफ रखा जाए और हर बार उपयोग के बाद एक एक साझा स्थान या सतह को कीटाणु रहित किया जाए, जैसे बाथरूम और खाना पकाने की जगह। सफाई करने के घोल में कम से कम 70 प्रतिशत अल्कोहल होना चाहिए। करीम की वस्तुओं को संभालते समय और साझा स्थानों को कीटाणु रहित और साफ करते समय दस्ताने पहने जाने चाहिए। उपयोग के बाद खराब चीज़ों को थैले में डालकर उनका ठीक से निपटान करना चाहिए। विशेष रूप से उन सतहों या स्थानों को नियमित रूप से कीटाणु रहित करना महत्वपूर्ण है जिन्हें लोग ज़्यादा स्पर्श करते हैं, जैसे दरवाजे के हैंडल, लाइट के स्विच, टेबल, कुर्सियाँ, शौचालय, नल और सिंक। घर को कीटाणु रहित करने के साथ साथ वहाँ रहने वाले सभी को कम से कम 20 सेकंड के लिए अपने हाथों को साबुन और पानी से बार बार धोना चाहिए।
अपने लक्षणों के शुरू होने के बाद करीम को कम से कम 14 दिनों के लिए अलग रहने की आवश्यकता है। फिर अगर वह कम से कम तीन दिनों के लिए दवा के बिना ही ठीक हो और उसे कोई लक्षण ना हो तो वह पूरी तरह से ठीक हो गया होगा। वह अपने सामान्य जीवन में लौट सकता है। पर यह महत्वपूर्ण है कि निम्न क्रियाओं द्वारा वे अपने और अपने समुदाय की रक्षा करते रहें। कम से कम 20 सेकंड के लिए साबुन और पानी से अपने हाथ धोना, कम से कम दो मीटर की शारीरिक दूरी बनाए रखना और जब आवश्यक हो सार्वजनिक स्थानों पर फेस मास्क पहनना। सुरक्षित रहें, अपने समुदाय की रक्षा करें, कुछ बेहतर करके दिखाएँ।